जिसके कारण ये द्वन्द नजर आते हैं उस देवी का नाम माया है और जो माया का सुरूप है इस दृष्टांत के माध्यम से आप सब समझ जाएंगे वशिष्टी जी माराज कहते हैं अत्यस्मिन बसुधा पीछे कोशलो नाम मंडलः कल्प ब्रक्ष बनम मेरा वीव रत्न गणा का रहा जैसे मेरगुरी परवत पर कल्प ब्रक्ष हैं उस कल्प ब्रक्ष में के नीचे जो भी पहुँच जाए सब कामना हैं उसकी पूरी हो जाती हैं वैसे माराज इस प्रतिवी मंडल पर एक कोशल नामक देश है अवद ही है ना रहन ये तो कोशल नामक देश है यहां पर पहुँचने पर सब कामना पूरी हो जाए इस कोशल नामक देश में माराज एक पंडी जी माराज रहते थे तत्रा अभोद ब्राम्वन हां कस्चित गुणी गाधी रितिस्ष्रुता कोई पंडी जी ब्राम्वन रहते थे बड़े गुणी थे और परम सोत्रियो ध्रीमान बेदों के दानकार थे बड़े बुद्धिमान थे लगता था कि ये धर्म की साक्षात प्रतिमूर्ती ही विराजमान है धर्माचरण में जीवन इनका विथीत होता था मरज इन्होंने क्या किया कि अपने परिवार का परित्याग करके अपने सुरूप को जानने के लिए ही किमप्यभी मतमकारियम बिनिधाय सोचेतशी अपने चित में ही मानो संकल्प ले करके बंदू ब्रंदान बिनिस्क्रम्य तपस तप्तो बनम यजव अपने बंदूओं को छोड़ करके बंदू बांधवों का परित्याग करके ये स्रीमान जी तब करने के लिए निकल गए पंडी जी महराज और जहां ये तप करने के लिए गए वहाँ बहुत विशाल एक तालाब था सरोबर था उशी के किनाने माराज ये तप में सनलगन हो गए यहां वरन किया गया आठ मास तक ये माराज एक चिल्लू पानी पी लेते थे और सरोबर में खड़े हो करके ही तप कर रहे थे बड़ा इनका बिकट तप है इस तप से माराज भगवान बड़े प्रभावित हुए प्रशन हुए और जब भगवान माराज इनके सामने प्रगट हुए जो असंह के ब्रभावन में भी दिमान परमात्मा हैं वही मानो आज ग्रदे कमल में पहले प्रगट हुआ और प्रगट हो करके सामने जब आया आकर परमात्मा ने कहा गाधी तुम्हें जो मांगना हो सो मांग लो आज हम तुम्हें सरवस्टों देने के लिए तयार है माराज इनके भी मानस में पता नहीं क्या आया भगवान की माया तो खुली आँख से देखी रहे थे के तो उसके बाद भी बुले माराज आपके तो दर्शन हो गए अब मैं आपकी माया का भी दर्शन करना चाहता हूँ आप करपा करके हमको माया मिमाम तुदचिताम भगवन परमात मिकीम आप करपा करके हमको अपनी माया के दर्शन करा दीजिए अब माया के दर्शन करना चाहते हैं आपकी माया है कैसी एक बार इस माया को के दर्शन तो हमको हो जाए भगवान निका जाओ तुमको निश्चित्र बभू परितुष्टात्मा दर्शनेन जगत पते तुम्हें दर्शन होंगे और भगवान ये कह करके महाराज बहां से निकल गए ये श्रीमान जी एक दिने श्नान करने के लिए गए थे सरोवर में एकदा आरा विद्वान श्नानम और श्नान कर रहे थे चिंतन बहिस्टमम वाक्यम भगवान विष्णू के वाक्यों का चिंतन कर रहे थे कि उन्होंने कहा था कि माया के दर्शन होगे माया के दर्शन होगे पता नहीं कम माया के दर्शन होगे और जो महराज इन्होंने डूबकी लगाई डूबकी लगाते ही ये महराज देखने क्या लगे कि एक महराज चांडाल की पत्नी है और मैं उसके गर्भ में बालक हूँ महराज जी भगवान की बड़ी बिलक्षण माया हैं स्रीमान जी ब्राम्वन और ये माया का जब दर्शन इनको होने लगा तो ये चिंतन क्या कर रहे हैं कि महराज एक चांडाल की पत्नी है स्री हैं और उसके गर्भ में मैं हूँ और उसके गर्भ में बहुत पीड़ा पा रहा हूँ ये पीड़ा का भी चिंतन कर रहे हैं उस गर्भडी का भी दर्शन कर रहे हैं चांडालिन का और उस गर्भ का भी दर्शन कर रहे हैं बगवान की माया एकादर्शन ये कर रहे थे और उसके बाद माराज ये समय पूरा हुआ प्रशो पीड़ा हुई उस चांडारिन को और ये बालक के रूप में प्रगट हुए और जब ये बालक के रूप में प्रगट हुए तो बारा वर्ष की अवस्था तक तो मारा जो वहीं चानल इनके साथ रहे फिर बाद में एक चांडाल कर्णिया के साथ इनका विवा हो गया और जब इनका विवा हो गया चांडाल कर्णिया के साथ में तो वहां से हमारा जी घर में उसको लेकर किया है उसका भी यहां वर्णन किया गया है श्यामलम, श्यामयासरंगम, ब्रंग में वो कुस्मावदी जैसे भावरा होता है वैसे भावरी मिलती है ऐसे चांडाल था तो इसको चांडाली न मिली थी ये भी बिलकुल काला कलूटा था इदर्शन करा है हमारा सरीर कैसा है वो भी बड़ी काली कलूटी थी उसको ले करके आया और कई बच्चे उससे उत्पन हुए कई बच्चे उत्पन हुए और उसके बाद भी माना जी ये वहाँ घर में रहता है कलत्र का परिवार का बारन पोशन करता रहता है दीरे दीरे जवानी बीद गई और जवानी बीद कर बच्चे बड़े होने लगी ये ब्रद्द हो गया अब ये जब ब्रद्दावस्ता को मारा सनईर जरजरताम यातम मारा जब दीरे दीरे जर्जता ब्रदावस्ता को ये प्राप्त हो गया तो ब्रदावस्ता को प्राप्त हो जाने के बाद इसको बहुत दुख मिला वहाँ अकालादी पढ़ गया था दुरुविक्षादी पढ़ा तो भी दुख खाने को न मिले और ब्रदावस्ता तो अपने में ये एक दुख है उससे भी बड़ा दुखित था ये वहां से निकल करके माराजी एक देश में पहुँचा स्रीमतीपूरी में वहां बड़ा दिव्य नगर था ये तो गाउंक के रहने वाला उस नगर को माराजी ये देख रहा था और जब ये नगर को देख रहा था बड़ा प्रशन हो रहा था तब तक एक सामने इस एक हाथी आया सजाद अजा हाथी था और हाथी ने माराज इसका हाथ पकड़ लिया उसके साथ सबसेना भी थी मंत्री मंडल भी थे और इसको राजा बना दिया गया वहां के देश का माराज नियम था अलग-अलग धंग होता है तो वहां का नियम था कि जब राजा कोई मर जाता था तो राजा का चैन प्रजा नहीं करती थी कि कौन राजा बनेगा और महराज बोटिंग का भी मामला नहीं था उनके हाँ जो हाथी था हाथी ही चैन करता था हाथी जिसको पकल डे जिसको के दे कि यह हम बनाया जाएगा राजा वही बना दिया जाए तो हमारे श्री गादी जी को महराज अभी तो चांडाल जी बन कर वेठे हैं इनको वहां का राजा बनाया गया दिभ भवन में ले जाया गया पहले तो मारा जिसका सरीर गडबर था वहां दिभ दिभ उप्टमनों से इसको श्नान कराया गया और इसको सुंदर बनाया गया पद मिल जाने के बार तोड़ी जवानी भी आजाती बुड़ापा हो तो जवानी आ जाए यह पद का भी थोड़ा असर होता है जी हमने देखा हमारे बाजपे जी जब पद में थे टो खुब दोड़ते थे हमको लगा यह पद में कुछ सामर्था जाता है क्या ये पद का भी महराज एक अपना मामला होता है अब ये वहाँ तो ब्रत्दावस्ता में था किन्तो पद मिलते ही महराज इसको सामर्था गया और इसने महराज खुब वहाँ भोग भोगे या उसके भोग का बड़े विस्तार से वर्णन है और ये था तो सही महराज चांडाल एक गाओं का पैदा हुआ व्यक्ति किन्तो इसने राज का बड़े अच्छे ढंग से समाला इसकी प्रतिवा देखिए राजा के पद पर जब बैठा हमरे महराज स्वामी मात्मा जी कह रहे थे महराज जी हमको कि जब कोई पद पर बैठा राज पद पर राज पद बैठता है तो भगवान के उसमें गुण आ जाते है इस्वी गुण आते है अपने पद की एक गरिमा होती है इसलिए हमारे यहाँ पंजाब में तो शिक्य परमपरा में परंपरा का बहुत महत्तो है जिसको गुरु जी कह दे वो उसको बैठाल दे उसको फिर वो योगिता नहीं देखेंगे कुछ नहीं देखेंगे गद्धी का महत्तो है अगर गद्धी पर बैठ गया है वो तो चाहे कैसा हो सारे वक्त वरन उसको मात तो देंगे क्योंकि पद का भी अपना मात तो होता है एक गरिमा होती है उसकी क्योंकि उसमें इस्वरी गुण नारायन के गुण आते हैं राजा में इस्वर के गुण बसते हैं पद में इस्वर के और भगवार ने तो वैसे ही का है यदि यदि विभूति मस सत्वम जहाँ जहाँ विभूतियां है विसे वहाँ तो भगवान के ही तो गुण है इसने महाराज बड़े अच्छे सुन्दर डंग से राजी को समाला है एक दिन संयोग ये बना कि महाराज ये सजाद हजा वैसे इसको वस्त्रवादी से ज़्यादा प्रेम नहीं था इसको जो बहुत राजा लोग आभुषन पहनते हैं मुकुटादी से भी इसको प्रेम नहीं था कि मुकुट पहने कुंडल दारन करें ये सब बाजू बंदादी बांधे क्योंकि बात ये नहीं जैसे बच्पन बीटता है उसका असर जीवन भर बना रहता है अबने देखा है जो बच्पन में फक्कड रहा हो वो चाहे कितने बईभव में पहुँच जाए वो फकड़ी का असर तो बना रहता है वो बहिरागे का गुण बना रहता है वो छुटता नहीं है माराज वो बना रहता है प्रभाव बना रहता है तो इसके जीवन वो बहिरागे का प्रभाव तो बना था तो वैसे ही रहता था एक बार सभा में निकला तो संयोग से उस गाओं के लोग आये हुए थे वो चांडाल जो परंपरा का था उस परंपरा के लोग बहुत आये थे उनको तो पता नहीं था कि माराजी हमारा बंस वाला यहां राजा बन गया है इसका नाम भी यहां बजल गया था वहाँ गाओं का नाम दूसरा था और छोटे लोगों को महात्माओं को होता है जब किसी को बड़े पदपर देखते तो पुराना ही नाम लेकर के नाम लेंगे वेक मारे पात दक्षिन के महात्मा अरिद्वार में तो बड़े-बड़े महात्माओं के घर का नाम ले लेकर पुकार रहे थे तो आमने का कि महात्मा बन गए आप पुराना नाम ले लेकर क्यों पुकार रहे हो पुराने-पुराने महारज वो पुझसवामी सत्मित्रान जी महारज की मामरल सुर्जी का घर का नाम लेके पकारने लगे बर्दमात्मा दक्षिन के थे हम बोजन करा रहे थे फिर हमने हाँ जोड़ करके अमने का माराजी अरे बोले आप जानते हुने यह हमारा पहले का पुराना यार है तो मैंने देखा माराज वो दिखाने के लिए पुराना नाम इसलिए लेते हैं कि मैं से बहुत पुराना परचित हूँ मैं पुराना हूँ यह नया है माराज देखेंगे करेंगे जो माराज देखते हम जो माराज विमान से पके हुए लोग इस दंग से होते हैं तुरत पुराना नाम लेंगे माराज वो अपना बड़पन दिखाने के लिए ये ब्यापार होता है अपना बड़पन दिखाने के लिए अपने आयू का बड़पन दिखाने के लिए अपने पद का बड़पन दिखाने के लिए तो इन लोगों ने माराज जो देखा सामा ने कोई पड़ा लिखा व्यक्ति होता योग व्यक्ति होता सोता कि नहीं भाई ये तो राजा बन गया है भले हमारे परिवार का है किन्तो एकांत में मिलेंगे ऐसे नहीं कहेंगे किन्तों महराज ये चांडाल परिवार के ठेरे तो चांडाल है जैसा बेवार ये सब पुकारने लगे पुराना नाम ले ले करके और पुकारने लगे तो उसम मंत्रीगन सोचने लगे मामला क्या है और उस राष्ट में रहने वाले अधिकतर ब्राह्मन लोग थे सदाचारी लोग उन सब लोगों ने सोचा ये चांडाल परिवार का है क्या अभी तक किसी ने पूछा ही नहीं था चंडाल परिवार का है क्या और इसको भी महराज अपनी ममता जग गई ममता क्या जगी अपने गाओं बारे लोग आते हैं थोड़ी ममता तो जग जाती है तोड़ा याद आती है बज़पन की ममता जगी तो ये भी मारा राज उनको सब को बुला लिया कि आ जाओ हमारे यहां हमारे साथ बैठो हमारे साथ खाओ सब को बुला लिया तो लोग इतने अपने घ्रणाबाव से अपने से भर गए कि चितां बनने लगी और सब कूंद कूंद करके राष्ट के लोग जलने लगे। यहां बड़े बिस्तार से वर्ण है कितने हजारों लोग जल गए। इमाराज जंता का तो ऐसे ही खेले एक तरफ चल पड़े कोई तो यह भावावेस में बीना बिचारे भी चल पड़ते हैं। क्या हिंदुस्तान बेडिया दसान एक बेडिया यह दिकुआ में गिर जाए यह मूर के विचार भी नहीं करेंगे तुरत गिर जाएंगे क्यों गिर गए। हम कई बार देखते हैं जो मैं पढ़ता था उसमें आरक्षन लगा तो जाने कितने बच्चे मर गए थे जला जला के अपने को अब क्या मिला वही जलने से एक कोई बाबरा जल गया तो अपने भी जलना प्रारम कर दिये अब क्या मिलेगा क्यों जलना ही इसका कोई सोचना नहीं है इन अकटों का समाज है जी एक इसने नाख कटा लिए तो का हमको भगवान के दर्शन हो गए तो समाज ही चल गया मारा समाजे ही चल गया तो यहां का तो खेल बड़ा बिलक्षन है हमारे एक महात्मा सुनाते है माथे मतुरा नात विराजे कानन कुंडल खटके और हाथन में जगजीवन स्वामी वांगे वाला नहीं सुनाएंगे आप लोग जान जाएए तो महात्मा बड़े डंग से सुनाते है जहां जहां गए बुले भाई आप ऐसा करो ये तिलक लगाने लगो तो भगवान मिल जाएंगे ये माला पहने लगो तो भगवान मिल जाएंगे गोरखनाद का कान छिदवालो तो भगवान मिल जाएंगे आप मुशलमानी कर लो तो खुदा मिल जाएगा तो मुशलमानी कर वाली तो माराज ये तो देखा देखी जहां चल पड़े इनको लगा माराज जब प्रास्चित से ही सांती मिलेगी तो ये कीर नगर के जितने लोग थे माराज सब आत्म दाह करने लगे सब कुन कुन करके मरने लगे और जब ये नारण कुन कुन करके मरने लगे तो ये देख करके अब इतने दिन से समाज में रहा था बहले किराद परिवार में पला था तो कुछ चित में सतोगुन बिचार तो आया इसको लगा कि एरे मेरी वजह से सब इतने मर रहे हैं तो ये भी मारा च्छलांग लगा गया और च्छलांग जब लगा गया चिता में तो ये मर गया सॉबा भी एके मुर्टी होगी शारीर जल गया अब ये देख रहा है कि जल गया अगर ये जला होता तो देखता कौन आप जरा इस दरश्टांत को देखिए गा समझेए गा इस ने देखा कि जल गया और जो जलने लगा सो इसकी माराज जो जल में डुबकी लगा कर चिंतन कर रहा था तो तुरत माराज चेतना जगी तो चेतना जगी तो जल में खड़ा था और जल में खड़ा था सोचने लगा मैं कमाल हो गया मैं सो भी नहीं रहा था कि सो रहा होता तो सब्न देखता ये मामला क्या है ये कौन नगर बन गया और कैसे राजा बन गया मैं ही चांडाल बन गया और आठ वर्ष तक मेरे को वहां राजी करने का भी कीरदेश में मिला ये मारा चिंतन करा था किन्तो गुथियां कोई खुल नहीं रही थी उसकी कुछ समझ में नहीं आता राद दिन चिंतन करता था ये क्या देखा है जैसे मारा चिंतन नहीं देखा था ये सत्य की वो सत्य वही दसा हुई कि जागरत जगत देख रहा हूं ये सत्य है कि जो मैंने देखा है वो सत्य है अब कुछ समझ नहीं पा रहा था एक दिन संयोग से एक मारा जुनके घर में अतिथी आ गए उपन्डी जी के जब अतिथी का आगमन हो गया इन्होंने अतिथी का बहुत स्वागत किया हमारे यहां अतिथी के स्वागत करने की परंपरा ही है और स्वागत करने के बाद उन्होंने कहा कि एक बात बताओ आप इतने खुरुग्ण कैसे हैं दुबले पतले हैं मुझे समझ में नहीं हारा, आपको कोई पीडा है, आप बताओ तो सही, इन्हों ने माराज बताना प्रारम किया, कि जिस राज में मैं रहता था, उस राज में एक चांडाल माराज राजा बन गया था, और राजा चांडाल बन जाने की कारण उस सब सारी घठना सुनाई इन् ये तो मेरा ही लूप था कि वहाँ ऐसे से गटना गटी थी फिर वो राजा भी जल गया तो बात ये है कि हमने भी मारा चंद्राइन ब्रत किये और वहाँ से प्राश्चित करने के लिए मैं प्रयाग में आया था और प्रयाग में आकर के हमने प्राश्चित किया है और प्राश्चित करके चंद्राइन ब्रत कर रहा हूं तो ये त्रती चंद्राइन ब्रत है जब मैं आपके पास में आया हूं तो चंद्राइन ब्रत होने के कारण ही सरीर दुर्बल हो गया है जब महराज इन्होंने ये बताया तो कहा कि आप जरा बताओ तो सही वो देश कहां पर है जहां आप आए हो तो उस महराज आती थी ने सब बता दिया कि वो भूत मंडल नामक इस्थान है जहां पर ये देश है और वहाँ ऐसे ऐसे राजा बना था ऐसे ऐसे गाओं में उत्पन हुआ था बुले काम करो वहां हमको ले चलो मैं देखना चाहता हूँ तो गादि नामक इस ब्राम्हन महराज वहाँ से निकल करके ये गया और जाकर के जिस गाओं में माराज पैदा हुआ था चांडाल के घर में वह आँ गया तो चांडाल का घर भी मिला बड़े विस्तार से वर्नन किया गया है कि माराज वहाँ घर भी मिला घर की दिवाले तूट गई थी कोई रहने वाला नहीं था उस समय बच्चे भी मर गया थे परिवार भी मर गया था उसका तो घर की बड़ी देनी दसा थी ऐसा माराज वर्नन किया बिभध स्वर्नन किया वहाँ कैसे हड़ियां पड़ी है जैसे जो खाता था कैसे कुटे चिक गार करते हैं हमारे वशिष्ट जी माराजी ने ऐसा वर्णन किया है उसका लगता है जैसे साकार दर्शन करके ही वर्णन कर रहे हूं तो इन्हों ने कहां कि माराजी इस प्रकार से सब का दर्शन किया और सब इस्थान दर्शन करके सब उनको श्मृति आ रही थी कि मैं यहां रहा था, मैं यहां रहा था यह हमारे पुराने पुराने लोग थे जब मैं चांडाल बना था तो इनके साथ हमारा बैठना होता था इनके साथ उठना होता था इनके साथ ऐसी चर्चा होती थी सब इसम्रती उसको आई और वहां से माराज निकल करके जब गया जिस देश में राजा बना था तो वहां भी पहुँचा और वहां भी पहुँचा तो जो जो उसने देखा था सब उसको नजर आ रहा था और जब सब नजर आ रहा था उसको कि यहां मैं इतने दिन रहा ऐसे रहा ऐसे हमारी यहां सब लोग जल रहे थे मैं भी यहां जल गया वहां मारज लोगों के जले हुए मांस की गंद भी आ रही थी वहाँ मांस के जो लोग जल गए ते हड़ी मांस की गड़ी वी गंद आ रही थी इसने उसका भी दर्शन किया और दर्शन करके आया तो ये कुछ समझ नहीं पाया कि बाराज यदि सपन के समान था तो फिर ये दिखना नहीं चाहिए था और ये दिख रहा है तो सपन के समान कैसे है ये कुछ समझ में आ नहीं रहा है तो आया और जब माराज वहाँ से इब्राम्मन आ करके गादी वापस आया और वापस आ करके फिर स्निया आराधना प्रारंब की क्योंकि दूसरा कोई साधन था नहीं अमरे यांकी जो परंपरा ये जब कोई बात समझ में नहीं आती है तो साधन करो बजन करो भई अंता करन पवित्र होगा तो बात समझ में आ जाएगी नाराएन की इनोंने आराधना प्रारंब कर दी और नाराएन की जब नाराधना इनोंने प्रारंब की तो नाराण इन से बड़े प्रशन हुए और प्रशन होकर के इनके सामने प्रगट हुए और जब प्रगट हुए भगवान इनके सामने तब इनोंने कहा कि माराज ये समझ में नहीं आया कि क्या है तो बुले यही तो हम दिखाना चाहते थे इसी का नाम माया है एसा ही माया महती तेन में चक्रधारिना ये चक्रधारी मैंने तुमारी माया देख ली तुमारी माया देख ली तद इदानीम तथा यतनम करिश्य गिरिकंदरे अब तो हम यहीं गिरिकंदरा में आकर बजन करेंगे यहां बैठकर के आपको कहीं जाना नहीं थी संचित नगराज महराज वान स्याकर के कंदरा में बैठकर आराधनाई कर रहे थे और नरेंड के सामने महराज जब इनके नेत्रों के सामने बहगवान प्रगट हुए तो बहगवान ने कह इसी का नाम माया है इसका नाम माया यह है कि आप विचार भी ने कर सको और जो दिखाई पड़ जाए अगटन गटना गटियेसी पटियेसी माया आप देखो मानच यह तरक से देखा जाए तो यह गटना कैसे समझ में आएगी आप देखा जाए तरक से कोशिश करो क्योंकि यहां प्रत्यक्ष दिख रहा है सारी गटनाएं इसको प्रत्यक्ष दिखिए मानसाधी का गंद भी गर्व में रहना ऐसे हम लोग यह जगत सामने देखते हैं तो देखकर सामने जगत थोड़ी लगता है कि यह मिथ्या है सचे मिनारेंग भात तो यह है कि दिखरा इसलिए मिथ्या है पहले सर्थ तो यह है oke कि दिखरा है इसलिए je मिथ्या है है कि जो दिखेगा वा माया का ही होगा दूसरा कुछ नहीं होगा बगवान नहीं माराज इनको बड़े सुंधर ढंग से। बगवान गादी के सामने सब इन प्रशंगों को प्रगट करते हैं। कि अरे गादी तुने माया देखने के लिए हमसे प्रार्थना की थी कि हम माया देखना चाहते हैं। तो मैंने तुम्हें माया दिखा दी कि पहले तुमको यहां दिखा दिया फिर वैसा ही जगत दिखा भी दिया किन्तों एक बात मैं कहूं आपको कहां बोलो प्रभू क्या कहना चाहते हो बोले जो अतिति आये थे वो भी जूठा था जो आतिति तुम्हारे गर्ण में आये थे वो भी सुपन था और जो जिनके साथ तुम गए देखने के लिए अतिति के साथ वो भी सुपन था जो जो तुम्हारे मन में कामनाएं थी उसी आधार पर दिखा दिया जो जो तुम्हारे मन में कामनाएं थी जिसना क्योंकि तुमने वो ऐसा देखा था तो देखने के बाद क्या हुआ था कि तुम्हारे मन में एक फिल्म बनी हुई थी पूरी क्योंकि पहले वो देख लिया था तुमने माया का जगत तो माया का जगत देखने के कारण ये मनो ऐसा विस्तार कर दिया दिया जो इतना बताया तो जोस्री के इतने दिवाने बने हो इतने दिवाने बने मेरे को फोन करके कहते महराजी उसको तो सब पता है अब उसने ये भी बताया इसके बाद ये होगा इसके बाद ये होगा इसके बाद ये होगा अमने का ये सब जूठा है और जोस्री के चकड में क्यों नपने उन्होंने सब प्रत्यक्ष बता दिया है हमने का ये तेरे मन में जो जो चल रहा था ना तेरे मन में जो जो संसकार भरे हुए थे उसके मन में जो जो संसकार भरे थे कि वो हमारे साथ ऐसा बेवार कर रहा है हमने का जिन जिन गटनाओं को मैंने का उसको बताया गटनाओं गटनाओं हमको भी पता थी हमने का इस मामले में तुम ये मानते हो की नहीं मानते बोले हाँ मैं मानता हूँ ये तेरी मानता है और तेरी मानता तेरे मन में है तेरी मानता तेरे मन में है उसी मानता के आधार पर मन के आधार पर इसने बता दिया तो हमने का कि मन कैसे पढ़ दिया हमने का इसको पढ़ने की विधा है मन को पढ़ने की विधा है किन्तो गटना क्या गटेगी इसके बाद बताने की विधा नहीं है इसकी बताने की विधा नहीं है तो लोग यह महराज भूत की बाद बता करके भविस्ट में ठगने का काम बढ़िया चालो हो जाता है लोग उसमें चकड में आ जाते हैं कि भूत बताया तो भविस्ट से भी सही सही बता देंगे तो वैसे ये भूत क्यों किसके आदार पर क्योंकि मन में वो गटना भरी हुई थी जो चीज मन में भरी हुए है आपके आप कई बार देखना